गाइस मैं हूं आरिफ और आप देख रहे हैं Learnik चैनल। गाइस मेरे से मेरे काफ़ी सारे सब्सक्राइबर एक क्वेश्चन पूछते रहते हैं कि सर कौन सा laptop और कौन सा डेस्कटॉप आप यूज़ करते हो ग्राफिक डिज़ाइनिंग और वीडियो एडिटिंग के लिए, और कौन सा laptop या फिर डेस्कटॉप अच्छा है ग्राफिक डिज़ाइनर्स और वीडियो एडिटर के लिए। तो इस video में मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा laptop अच्छा है ग्राफिक डिज़ाइनर्स के लिए और मैं कौन सा laptop यूज़ कर रहा हूँ। मैं पिछले पाँच महीने से इस laptop को यूज़ कर रहा हूं, तो मैं आपको अच्छे से रिव्यू भी दे सकता हूं इस laptop का कि ये laptop कितना अच्छा है ग्राफिक डिज़ाइनर्स के लिए। तो इस video को आप स्टार्ट टू एंड देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की video. गाइस मैं पिछले 10 सालों से ग्राफिक डिज़ाइनिंग और वीडियो एडिटिंग कर रहा हूं और अपने इन 10 सालों में मैंने काफ़ी सारे laptop का और डेस्कटॉप का यूज़ किया है, बट मेरे पास जो अभी laptop है उससे मैं काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाई हूँ और ये मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद है, जिसका नाम है macbook pro m1। और ये M1 series Apple ने स्पेशली एडिटिंग और डिज़ाइनिंग के लिए निकाली है। ये काफ़ी हैवी ड्यूटी laptop है इनका। गाइस अगर मैं इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करूं तो ये मेरे पास 13.3 इंच का laptop है, जिसमें पाँच सौ बारह G B S S D, eight G B RAM है, एट कोर सी पी यू है, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है विद एम वन चिप के साथ। और ये एम वन चिप ही इस laptop को और बाकी के laptop से अलग बनाती है। गाइज इसमें जो सबसे अच्छी बात है वो है इसकी डिस्प्ले, जो कि एक रेटिना डिस्प्ले है, जो कि हर एक ग्राफिक डिज़ाइनर और वीडियो एडिटर के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, जिसमें हमें एक्चुअल कलर देखने को मिलते हैं। और अगर मैं इसके लुक की बात करूं तो ये बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल लुक है और सबसे अच्छा है इसके कीबोर्ड में भी टच डिस्प्ले है, जो कि laptop को और भी अलग बनाती है। आप यहाँ से ब्राइटनेस, वॉल्यूम, श्री, यहाँ तक कि टाइपिंग सजेशन भी यूज़ कर सकते हो। साथ ही इसके जो स्पीकर हैं वो बहुत ही ज़्यादा अल्टीमेट हैं, साउंड काफ़ी ज़्यादा है इनकी। गाइस मैंने इसमें बहुत ही हैवी फाइल्स को भी एडिट किया है और रेंडर किया है। ये रेंडर में काफ़ी कम टाइम लगाता है और जब हम डिज़ाइनिंग में कई बार काफ़ी ज़्यादा आर्टबोर्ड लेकर के डिज़ाइनिंग करते हैं तो नॉर्मल कंप्यूटर जो हैं वो हैंग होने लगते हैं या फिर स्लो हो जाते हैं, बट ये बिल्कुल भी स्लो नहीं होता है। इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा अल्टीमेट है। गाइस मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आप भी एक laptop लेना चाहते हैं तो आप ये laptop लें। माना ये थोड़ा सा महंगा laptop है, लेकिन अगर आप नॉर्मल कोई भी laptop लेते हैं वो भी अस्सी नब्बे हज़ार एक लाख के बीच में ही आते हैं। तो आप थोड़ा सा रुक जाएं, पैसे थोड़े से और ज़्यादा सेव करें और ये laptop लें। इस laptop का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहां पे जाकर के इसके बारे में और ज़्यादा डिटेल में चेक कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको आज की video पसंद आई है तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल को subscribe करें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you.